नमस्कार साथियों, हिंदी netshala चैनल पर आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। हम पढ़ रहे हैं हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास पुस्तक, जिसके लेखक हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी। आप सभी जानते हैं अपने इस चैनल पर हम हिंदी की प्रतियोगी परीक्षाओं की प्रमाणिक तैयारी करते हैं। इसी क्रम में प्रमाणिक पुस्तकों में आचार्य रामचंद्र शुक्ल, सरस्वती पांडे, गोविंद पांडे की वन लाइनर को पढ़ने के बाद अगली जो हिंदी साहित्य की पुस्तक है वह है हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। वर्तमान में प्रतियोगी परीक्षाओं के बीच, प्रतियोगी छात्रों के बीच और प्रतियोगी परीक्षाओं में इससे काफ़ी प्रश्न आने की वजह से ये बहुत ही चर्चित और उपयोगी पुस्तक साबित हो रही है। इसीलिए इस पुस्तक को हम अपने चैनल पर पूरा पढ़ेंगे। अब तक इससे संबंधित आठ वीडियो में डाल चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में क्रमबद्ध रूप से लगा दिए हैं और आज यह पुस्तक से संबंधित यह हमारा नौवां वीडियो होगा। पूर्व में हमने आदिकाल, जो भी हमने लास्ट जो कक्षा करी थी उसमें हजारी प्रसाद द्विवेदी के आदिकाल के संबंधित जो विचार थे उनको जाना, शुक्ल के विचार थे उनको जाना। अब भक्ति काल के उदय के संबंध में जो संशय है लोगों के मन में कि अचानक ही सिद्धों और नाथों की वाणियों के बाद भक्ति काल का उदय कैसे हो गया, सहसा ही वीर गाथा के बाद भक्ति काव्य कैसे लिखा जाने लगा, क्या परिवर्तन हुए, शुक्ल ने अपने मत जो प्रस्तुत किए वह सही है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के तर्क ज़्यादा संगत हैं अथवा एक नई विचारधारा के साथ हमें वर्तमान में आगे बढ़ना चाहिए। इसी सब, इन्हीं सब बातों पर रामस्वरूप चतुर्वेदी जी अपने विचार व्यक्त करते हुए लिखते हैं कि सिद्धों नाथों की ठेठ अद्वैत परंपरा के बाद हिंदी साहित्य में भक्ति धारा का विकास इतिहासकारों को कुछ अटपटा लगता रहा है। यद्यपि उन्होंने अधिक ध्यान बराबर इस पक्ष पर दिया कि वीरगाथा काल के बाद सहसा भक्ति भावना का उदय कैसे हुआ। अपने रहस्यवाद शीर्षक निबंध में जयशंकर प्रसाद ने इस स्थिति की व्याख्या यह कहकर की है। अब देखिए इस संबंध में जयशंकर प्रसाद क्या मानते हैं। जयशंकर प्रसाद का फेमस एक निबंध रहा है रहस्यवाद। हमने वो निबंध नहीं पढ़ा, लेकिन चतुर्वेदी जी ने उस निबंध से यहाँ पर कुछ कथन लिए हैं। कई बार ऐसा होता है कि अचानक से जिन आ, कुछ नए प्रश्न, विशेषतः नेट की परीक्षा है, अस्सिटेंट प्रोफेसर की या पीजीटी जिसे आप फर्स्ट ग्रेड के नाम से भी जानते हैं, इन परीक्षाओं में हर बार चार से पांच प्रश्न ऐसे आते हैं जो कि कहते हैं ना सरल भाषा में हवा ही नहीं लगती कि वो प्रश्न आए कहाँ से, और हमें लगता है कि हिंदी साहित्य का इतिहास हमने इतनी बार पढ़ लिया, उसमें तो कहीं ये था नहीं।
होता क्या है, जैसे रामस्वरूप चतुर्वेदी की बुक खूब फेमस हो रही है, इस बुक में से रहस्यवाद शीर्षक से संबंधित जयशंकर प्रसाद की ये पंक्तियाँ दे दी जाएंगी और पूछ लिया जाएगा कि ये किस लेखक की पंक्तियाँ हैं। ऐसे में आपको ऐसा नहीं करना है कि हम आधुनिक काल के सारे राइटर पढ़ पाएँ या आदिकाल, रीतिकाल, भक्तिकाल के जितने भी कवि हैं उनकी सारी पुस्तकें पढ़ लें, ऐसा नहीं होता है। बल्कि जो विद्वान हैं, जो आचार्य हैं, उनने अपनी पुस्तक में जिन कवियों को उद्धृत किया है, जिनके उदाहरणों को लिया है, वह हमें ध्यान से पढ़ने हैं। अगर हिंदी साहित्य को आप समझना चाहते हैं और इस पुस्तक को भी समझना चाहते हैं तो इस पुस्तक को भी समझने के लिए सबसे पहले आपको रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक पढ़नी चाहिए। आपने पढ़ रखी है, बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ रही पढ़ रखी है तो इसी चैनल पर प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, आप उसे पहले पढ़ें, तब जाके आपको रामस्वरूप चतुर्वेदी जी की पुस्तक समझ में आएगी, क्योंकि इनके शोध का भी मुख्य आधार शुक्ल की पुस्तक ही रही है। रहस्यवाद शीर्षक निबंध में जयशंकर प्रसाद लिखते हैं कि दुखवाद जिस मनन शैली का फल था वह बुद्धि या विवेक के आधार पर तर्कों के आश्रय में बढ़ती ही रही। अनात्मवाद की प्रतिक्रिया होनी ही चाहिए। फलतः पिछले काल में भारत के दार्शनिक अनात्मवादी ही भक्तिवादी बने और बुद्धिवाद का विकास भक्ति के रूप में हुआ। फिर कुछ व्यंग की मुद्रा में प्रसाद आगे कहते हैं, जिन जिन लोगों में आत्मविश्वास नहीं था उन्हें एक त्राणकारी की आवश्यकता हुई। ये जो बात है ना कि जिन जिन लोगों में आत्मविश्वास नहीं था उसे त्राणकारी की आवश्यकता हुई, ये शब्दों के उलटफेर के साथ शुक्ल के भी विचार कुछ ऐसे ही हैं कि उस स्थिति में जब बाहरी और विदेशी आक्रमणों से जनता त्राही त्राही कर उठी थी, तब उन्हें एक सहारे की आवश्यकता थी और वो भक्ति की ओर मुड़े। आगे स्वरूप रामस्वरूप चतुर्वेदी जी कहते हैं कि कवि प्रसाद की यह व्याख्या आलोचक रामचंद्र शुक्ल के दृष्टिकोण से एक स्तर पर जुड़ जाती है। देखिए अगली पंक्ति वही है जो मैं आपको समझा रही थी, आगे देखते हैं। जिसे उन्होंने अपने इतिहास में वीर गाथा काल कहा, वहाँ आत्मविश्वास का भाव निश्चित रूप से मिलता है और फिर क्रमशः एक के बाद एक राजनीतिक और सैनिक पराजय के क्रम में जातीय आत्मविश्वास भाव स्खलित हो जाता है और भक्ति भावना मुखर हो उठती है। जिन जिन लोगों में आत्मविश्वास नहीं था उन्हें एक त्राणकारी की आवश्यकता हुई। यो रामचंद्र शुक्ल की ऐतिहासिक संदर्भों की व्याख्या और प्रसाद की दार्शनिक संदर्भों की व्याख्या एक दूसरे के पूरक बन जाती है। तो यहाँ इन्होंने वो लाइन नहीं दी है शुक्ल की और लाइन वही है जो मैंने आपको बताई थी। ये शुक्ल का आदिकाल के जहाँ भूमिका पढ़ते हैं ना, वहीं आपको ये लाइन मिल जाएगी। इसीलिए मैं आपको कह रही हूँ कि रामस्वरूप चतुर्वेदी को पढ़ने से पहले शुक्ल को पढ़ें, क्योंकि कितने भी बड़े विद्वान आधुनिक काल में कोई भी हो रहे हो, लेकिन उन सब का मूल जो है वो रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक ही है। दो फायदे हैं, एक तो इतिहास आपको अच्छे से समझ में आएगा, दूसरा परीक्षा की तैयारी हो जाएगी, क्योंकि शुक्ल से डायरेक्ट प्रश्न पूछे जाते हैं। आपको वीडियो अच्छा आ रहा हो, जितनी बातें आपको पढ़ाई जा रही हैं समझ में आ रही हो, तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। आगे बढ़ते हैं या कमेंट के माध्यम से मुझे अपनी राय ज़रूर व्यक्त करें। ग्रियर्सन, रामचंद्र शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी भक्ति के उदय की व्याख्या तीन विभिन्न रूपों में करते हैं। ग्रियर्सन ने अंग्रेजी में लिखा है, है ना, the vernacular literature of Hindustan, Hindu Hindustan जो भी है, उसमें क्या कहते हैं, ग्रियर्सन के लिए एक बाह्य प्रभाव है, शुक्ल के लिए बाहरी आक्रमण की प्रतिक्रिया है और भा हजारी प्रसाद द्विवेदी उसे महज भारतीय परंपरा का अपना स्वतः स्फूर्त विकास मानते हैं। कुल मिला के आज की जो हमारी कक्षा है, यह आपकी भक्ति आंदोलन के उदय की जो भूमिका है, जो उसकी पृष्ठभूमि है, है ना, वहाँ पर ये ध्यान केंद्रित कर रहे हैं हमारा रामस्वरूप चतुर्वेदी जी। ग्रियर्सन तो ये मानते हैं कि बाह्य प्रभाव हुआ और भक्ति काल का उदय हो गया। शुक्ल ये मानते हैं कि बाहरी आक्रमणों से, जैसा कि मैंने कहा, जनता त्राई त्राई कर उठी थी तो उसे एक सहारे की आवश्यकता थी। हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं, इनका फेमस कथन है कि मैं जोर देकर कहना चाहता हूँ कि यदि इस्लाम न भी आया होता तो जो भक्ति काल का सोलह आना रूप वैसा ही होता जैसा कि था, क्योंकि उनका मानना है कि धीरे धीरे वो दक्षिण से उत्तर भारत की ओर चल रहा था, परंपरा के विकास के रूप में भक्ति काल का उदय हुआ। तो तीनों विद्वानों के अलग अलग मत हैं। रामस्वरूप चतुर्वेदी जी कहते हैं कि यह क्रमशः विदेशी, देशी और लोक पक्ष को महत्व देने की अलग अलग परिणतियां हैं। ग्रियर्सन की ईसाई प्रभाव वाली धारणा अब बहुत विचारणीय नहीं रह गई है कि वो ईसाइयों के बाहरी प्रभाव से भक्ति धारा का उदय हुआ, वो तो बिल्कुल वर्तमान में मानी नहीं जाती, सिरे से खारिज है। हाँ, आचार्य शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी की व्याख्याओं में दृष्टिगत अंतर ध्यान देने योग्य है। शुक्ल बाह्य इस्लामिक तत्वों से क्रिया प्रतिक्रिया को अपनी इतिहास संबंधी दृष्टि में बराबर महत्व देते हैं, जबकि आचार्य द्विवेदी की निगाह परंपरा के अपने विकास पर अधिक केंद्रित है। इन दोनों आचार्यों की विचारधारा का परीक्षण एक ओर इनकी इतिहास संबंधी समझ पर प्रकाश डालता है तो दूसरी ओर भक्ति काल के उदय की सामाजिक परिस्थितियों को आलोकित करता है। आचार्य शुक्ल अपने इतिहास में भक्ति के उदय की व्याख्या करते हुए इस बात का स्पष्ट उल्लेख करते हैं कि यह धारा के रूप में दक्षिण से उत्तर की ओर आ रही थी।
भक्ति का क्या लिखते हैं, ये शुक्ल की बुक से यहाँ पर कोट लिया हुआ है, पृष्ठ संख्या भी दी हुई है। भक्ति का जो सोता दक्षिण की ओर से धीरे धीरे उत्तर भारत की ओर पहले से ही आ रहा था, उसे राजनीतिक परिवर्तन के कारण शून्य पड़ते हुए जनता के हृदय क्षेत्र में फैलने के लिए पूरा स्थान मिला। इस रूप में वे सामान्य जन में प्रचलित उक्ति भक्ति द्रा भक्ति द्रावड़ी उपजी लाए रामानंद का वैदुषिक स्तर पर समर्थन करते हैं। इस्लाम की आक्रामक इस्लाम की आक्रामक परिस्थितियों ने भक्ति के इस प्रभाव को तीव्र कर दिया, यह उनकी मूल्य मूल मानता है। शुक्ल क्या मानते हैं कि जो धीरे धीरे भक्ति दक्षिण की तरफ से उत्तर की तरफ आ रही थी और जो विदेशी आक्रमण हुए तो कुल मिला के जनता परेशान तो थी, तो आश्रयदाता के रूप में सहारे के लिए वो भक्ति की ओर मुड़ गए। जयशंकर प्रसाद का विवेचन जैसा संकेत किया जाता है मूलतः दार्शनिक संदर्भ में हुआ है और इस विश्लेषण का साक्ष्य काफी दूर तक हमारा इतिहास प्रस्तुत करता है। विदेशी शासन के पूर्व हिंदी चिंतनधारा के एकदम आरंभ में अद्वैत चिंतन की प्रमुखता थी, जो सिद्धों नाथों की वाणियों में सहज दृष्टव्य है। प्राय एक सहस्त्र वर्षों की पराधीनता के लंबे क्रम के बाद 19वीं सदी के पुनर्जागरण में अद्वैतवादी चिंतन पुनः केंद्रीय रूप में स्थापित होता है, जिसका प्रतिफलन प्रसाद निराला के काव्य में देखा जा सकता है। देखिए, सिद्धोनाथों में अद्वैतवाद था, इसको तो हमने आदिकाल पढ़ा है, शुक्ल की व्याख्या करी है बुक में, अच्छे से पढ़ा है, लेकिन बाद में ये कहाँ देखने को मिलेगा, यही अद्वैतवाद आपको प्रसाद की कृति कामायनी से हम सभी परिचित हैं, कामायनी में देखने को मिलेगा। ये निराला के काव्य में भी आपको देखने को मिलेगा, जिसका प्रतिफलन आधुनिक काल में कहाँ होता है, प्रसाद और निराला के काव्य में देखा जा सकता है, जिसे छायावाद रहस्यवाद की संज्ञा दी गई है। यह चिंतन का चक्र पूरा घूम जाता है। अब देखिए, ये होती है विद्वानों की दृष्टि। हम लोग भी पढ़ते हैं, हम लोग आदि काल के बाद भक्ति काल पढ़ा, फिर रीति काल और आधुनिक काल पढ़ते हैं। हम किस दृष्टि से पढ़ते हैं कि परीक्षा में प्रश्न कहाँ से आएगा। लेकिन ये देखिए, इन्होंने आदि काल में जब सिद्धों और नाथों की वाणियों को पढ़ा, वहां इन्हें क्या दिखाई दिया, अद्वैतवाद का प्रभाव दिखाई दिया पड़ा। इसको इन्होंने कहाँ रिलेट किया, इन्होंने रिलेट किया आधुनिक काल के लेखकों में। कौन से लेखक में अद्वैत से संबंधित विचारधारा किसके काव्य में दिखाई देती है। प्रश्न बन के आ जाए कि आधुनिक काल में अद्वैत की भावना किन लेखक के रचनाओं में दिखाई देती है या कौन से अद्वैतवादी हैं, तो प्रसाद और निराला की रचना है। भक्ति काल के उदय की व्याख्या के प्रसंग में रामचंद्र शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी की द्विवेदी की इतिहास दृष्टि का अंतर बखूबी देखा जा सकता है। हिंदी साहित्य के इतिहास का आरंभिक अंश यों खुलता है। अब ये पहली पृष्ठ की पहली ही या पहले पैराग्राफ की लाइनें हैं, इसको देख लीजिएगा, शुक्ल की बुक में है ये लाइनें।
जबकि प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्रवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, तब यह निश्चित है कि जनता की चित्रवृत्ति के परिवर्तन के साथ साथ साहित्य के स्वरूप में भी परिवर्तन, साहित्य के स्वरूप में भी परिवर्तन होता चला जाता है। आदि से अंत तक इन्हीं चित्रवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ उनका सामंजस्य दिखाना ही साहित्य का इतिहास कहलाता है। ये शुक्ल का कथन है। यहाँ साहित्य की परिवर्तन प्रक्रिया के संदर्भ में संयुक्त क्रिया होता चला जाता है का प्रयोग बड़ा सटीक बन पड़ा है। आचार्य शुक्ल की आलोचना और हिंदी इतिहास भाषा में वैसी ही सतर्कता दिखती है जैसी रचनाकारों की काव्य भाषा में। आज जबकि साहित्य इतिहास दर्शन हिंदी के आलोचकों और तथा कथित इतिहासकारों के बीच उत्तरोत्तर लोकप्रिय विषय होता जा रहा है, इतिहास लेखन उतना ही दुसाध्य, तब यह देखकर बड़ा सुखद अचरज होता है कि रामचंद्र शुक्ल का साहित्य इतिहास दर्शन कुल इस एक वाक्य में समा गया है, जिसका पूरा निर्वाह उनके विशद इतिहास ग्रंथ में हुआ है कि जैसे जैसे समय के साथ जनता की चित्रवृत्तियां बदलती हैं, वैसे ही हमारे साहित्य में भी परिवर्तन होता रहता है। हिंदी साहित्य की भूमिका, तो ये शुक्ल का तो आपने जान लिया। अब हजारी प्रसाद द्विवेदी के विषय में क्या लिखते हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी जी, इसको भी देख लीजिएगा। हिंदी साहित्य की भूमिका में हजारी प्रसाद द्विवेदी की प्रस्तावना इस प्रकार है। मैं इसी रास्ते सोचने का प्रस्ताव करता हूँ। मतों, आचार्यों, संप्रदायों और दार्शनिक चिंताओं के मानदंड से लोक चिंता को नहीं मापना चाहता, बल्कि लोक चिंता की अपेक्षा में उन्हें देखने की सिफारिश कर रहा हूँ। आचार्य शुक्ल की प्रतिज्ञा में केंद्रीय प्रयोग जनता की चित्रवृत्ति है और आचार्य द्विवेदी की प्रस्तावना में ऐसा प्रयोग लोक चिंता का है। ऊपर से एक से दिखने पर भी दोनों प्रयोगों में गुणात्मक अंतर तो है। ऐसा नहीं कि शुक्ल जी का लोक शब्द की छायाओं से परिचित नहीं थे। साहित्य के उद्देश्य के संबंध में वे बराबर लोक मंगल की बात करते हैं, पर यहाँ उन्होंने जनता शब्द चुना है जो समाज के सभी वर्गों और समूचे जनजीवन को समेटता है। हजारी प्रसाद का प्रिय शब्द लोक है, जो जनता की अपेक्षा पिछड़े वर्ग को संकेतित करता है। यह द्विवेदी की चिंता समाज के पिछड़े वर्ग की ओर अधिक है, तब यह भी स्वाभाविक है कि आचार्य शुक्ल के मानक कवि जनता में प्रिय तुलसी हैं और जबकि द्विवेदी के मानक कवि लोक में प्रिय कवि कबीर हैं। ये लाइन मैंने हाईलाइट कर रखी है, ये पूछी हुई है, पूछी जा सकती है। ये किसका कथन है कि शुक्ल के मानक कवि जनता में प्रिय तुलसी हैं, जो जनसाधारण के कवि हैं, सभी वर्गों के कवि हैं, किंतु द्विवेदी के मानक कवि कौन है? कबीर, है ना, जो जुलाहे जाति से थे और निम्न वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं।
रामचंद्र शुक्ल साहित्य के व्यापक उद्देश्य के प्रसंग में लोक मंगल की बात करते हैं। अब ये थोड़ा सा आज की कक्षा में हमने भक्ति काल के उदय के संबंध में जो दोनों विद्वान हैं, बल्कि तीन विद्वान शुक्ल को पढ़ा, हजारी प्रसाद द्विवेदी को पढ़ा और रामस्वरूप चतुर्वेदी का अपना क्या मत है इसको पढ़ा। अब ये जो आगे टॉपिक चेंज हो रहा है, इसको हम कल की कक्षा में पढ़ेंगे। छोटी सी आज की आप ये कक्षा रहेगी आपकी। इसके अलावा हिंदी बुकशाला पर भी नियमित आपके वीडियो अपलोड हो रहे हैं। आपको पता है दोनों चैनल्स पे हमारी प्रैक्टिस बुक चल रही है यूथ कंपटीशन की। तो आधुनिक काल की अगर आपको देखनी है तो आप इसकी प्लेलिस्ट चेक करेंगे। आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल, ये तीनों कालों के प्रैक्टिस सेट जो हैं कंप्लीट से ही हो गए, एक दो और आएँगे, वो हिंदी बुकशाला पे अपलोड हो रहे हैं। तो दोनों चैनल्स को आप देखते रहिए। आपके नाटक, निबंध, उपन्यास, कहानियाँ बुकशाला पे भी उपलब्ध अपलोड हो रही हैं, तो दोनों चैनल्स से आप जुड़े रहिए, प्लेलिस्ट चेक करते रहिए। मिलती हूँ आपसे हिंदी बुकशाला चैनल पर, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।